स्वागत है आपका अपने EXAMVAT में। जैसा कि आपको जानकारी होगी कि DOON UNIVERSITY जो है उसके एप्लीकेशन फॉर्म्स आ चुके हैं। ठीक है, अब एप्लीकेशन फॉर्म आ गए हैं तो इसका मतलब इसकी एग्ज़ाम डेट्स भी आ गई हैं। एग्ज़ाम डेट आ गई है तो इसका मतलब आपके पास अब टाइम कम बचा है प्रिपरेशन के लिए। लेकिन यहाँ आज के सेशन में हम बात करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म को लेके, उसके साथ साथ हम बात करेंगे यहाँ पे बाकी और विषयों पे जो कि DOON UNIVERSITY से रिलेटेड है। DOON UNIVERSITY क्यों इतना महत्वपूर्ण है? JNU और EFLU के बाद अगर आप लैंग्वेज करना चाहते हैं तो बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, बेस्ट फैकल्टीज़ के साथ ये यूनिवर्सिटी है, जहाँ पे प्लेसमेंट भी ठीक ठाक है और बाकी सारी सुविधाएं भी ठीक ठाक हैं। फीस स्ट्रक्चर भी बहुत ज़्यादा ना होने की वजह से ये एक अफोर्डेबल यूनिवर्सिटी है जो आपको BBA, BCom, उसके अलावा BA language, bachelor of design, ऐसे कई सारे कोर्सेज आपको एक अफोर्डेबल फ़ी में करवाता है। अगर आप उत्तराखंड के हैं तो भी और अगर बाहर के हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वैसे ये स्टेट यूनिवर्सिटी है तो यहाँ पे अदर स्टेट के स्टूडेंट्स को कोई रिजर्वेशन नहीं मिलता। अगर आप उत्तर प्रदेश में SC में आते हैं, ST में आते हैं, OBC आते हैं, आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, आपकी काउंटिंग जनरल कैटेगरी में होगी। अब हम जान लेते हैं DOON UNIVERSITY के एंट्रेंस के एग्ज़ाम के जो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं उनके बारे में। देखिए, इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो भरे जा रहे हैं। अब एप्लीकेशन फॉर्म में जो लास्ट डेट है खासकर वो 31 मई है, लेकिन उससे कुछ चीज़ें जो हैं जिनमें दिक्कत आ रही है स्टूडेंट्स को, उनके बारे में बात कर लेता हूँ। पहली चीज़ जहाँ दिक्कत आ रही है वो आ रही है कास्ट सर्टिफिकेट को लेके। अब कास्ट सर्टिफिकेट देखिए, आपको यहाँ पे कोई सेंट्रल लेवल का नहीं लगाना है। अगर आप उत्तराखंड के हैं और आप उत्तराखंड में SC में आते हैं, OBC में आते हैं, ST में आते हैं तो आप कास्ट सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, या EWS है तो आपको EWS का भी रिजर्वेशन मिलता है। लेकिन अगर आप अदर स्टेट के हैं तो वहाँ पे आपको ऑप्शन जो है वो जनरल कैटेगरी में चेंज हो जाएगा। वहाँ आपसे पूछा जाता है कि are you from Uttarakhand, आपका डोमिसाइल उत्तराखंड का है, अगर नहीं है तो आप जनरल कैटेगरी में ऑटोमेटिक चले जाते हैं। तो अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म भर रहे हैं यहाँ पे तो दिमाग में ये चीज़ रखें कि आप वहाँ पे जनरल में काउंट होंगे, OBC, SC, ST में काउंट नहीं होंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है, आप फॉर्म कोशिश करें 31 मई से पहले भर लें, क्योंकि एग्जाम डेट इसकी आ चुकी है। एग्जाम जो आपका है वो 15 और 16 जून को होगा। 15 और 16 जून को एग्जाम होगा। इसका मतलब सीधा सा है कि आपके पास लगभग लगभग एक महीना 20 दिन मान के चलिए आप, इससे ज़्यादा टाइम नहीं है। ठीक है, 1 मंथ 20 डेज। दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर हम बात करें आपसे, तो अगर आपने CUET भरा है लेकिन CUET में आपको लग रहा है कि मैं बहुत बेटर नहीं कर पाऊँगा, मेरा मैथ अच्छा नहीं है, मैं JNU नहीं जा पाऊँगा, तो आप DOON UNIVERSITY अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि DOON UNIVERSITY के पेपर में मैथ्स नहीं आता है। पहली चीज़, इसका पेपर पैटर्न भी मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप BA language में अप्लाई कर रहे हो, अगर आप BA language में अप्लाई कर रहे हो तो BA language का जो पेपर पैटर्न है वो कंट्री GK है, कंट्री जीके है। कंट्री जीके के अलावा जो पेपर पैटर्न में इंग्लिश लिटरेचर है, इंग्लिश लिटरेचर से क्वेश्चन आते हैं। इंग्लिश लिटरेचर के अलावा साथ ही यहाँ पे जो क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं आपके रीजनिंग से कुछ क्वेश्चन, और रीजनिंग के अलावा यहाँ पे आपको मिलता है करंट अफेयर्स। ये चार सेक्टर्स इसके हैं जहाँ पे आपको पूरा का पूरा 100 क्वेश्चंस का पेपर जो है वो देखने को मिलेगा। ये 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स के होते हैं। अभी तक जो कट ऑफ है वो मैक्सिमम 70 to 75 के बीच में जाती है जनरल कैटेगरी की। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या अदर स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कोशिश करनी होगी कि अगर आप मॉक टेस्ट देते हैं EXAMVAT पे, उसमें कम से कम आपका जो स्कोर है वो 70 to 75 तो मिनिमम आए आए, वैसे आए तो 80 के ऊपर, लेकिन कम से कम ये स्कोर आप मेंटेन कर पाएँ, पहली चीज़। इसके अलावा यहाँ पे BBA करवाया जाता है, BBA plus MBA integrated होता है। इसके अलावा यहाँ पे BCom होता है, BCom भी कर सकते हैं। यहाँ पे BTech होता है, आप BTech JEE के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने JEE दिया है, फर्स्ट वाला सेकंड वाला कोई भी JEE दिया तो you can apply. इसके अलावा आप एक जगह और अप्लाई कर सकते हैं, इसमें एक BDS का कोर्स होता है, बैचलर ऑफ डिज़ाइन, आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हो। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं आपके पास जिसके थ्रू आप अप्लाई करके आगे चीज़ें कर सकते हो, बेटर कर सकते हो। और यहाँ जो लैंग्वेज कोर्सेज हैं ये कुछ इस प्रकार हैं, आपको फ्रेंच में करवाया जाता है यहाँ पे UG, इसके अलावा PG भी होता है, स्पेनिश करवाया जाता है। स्पेनिश के अलावा आपका यहाँ पे आप कर सकते हैं जर्मन पढ़ सकते हैं, जर्मन के अलावा यहाँ जापानीज़ पढ़ाया जाता है, जापानीज़ के अलावा आप चाइनीज़ पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये कुछ लैंग्वेजेस हैं जो यहाँ पढ़ाई जाती हैं और इनमें आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा इन लैंग्वेजेस में यहाँ पे सर्टिफिकेट कोर्सेज भी हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज भी आप कर सकते हैं। अगर आपका ग्रेजुएशन हो चुका है, पोस्ट ग्रेजुएशन हो चुका है, तो आप सर्टिफिकेट कोर्सेज भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे मास्टर्स में कई सारे कोर्सेज हैं, उसके लिए PDF जो है वो EXAMVAT ऑफिशियल में आपको मिल जाएगी। अब हम आते हैं कोर्स स्ट्रक्चर पे, क्योंकि DOON UNIVERSITY का एकमात्र सिंगल प्लेटफॉर्म है EXAMVAT, और हमने पिछले सालों में काफ़ी सारे सिलेक्शन EXAMVAT से दिए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे EXAMVAT पे जो कोर्स है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया था, लेकिन बहुत ही फ्लो में स्टार्ट नहीं हुआ था, क्योंकि हमें पता था एप्लीकेशन फॉर्म आने के बाद कई सारे स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं और क्लासेस फिर रिपीट करानी पड़ती हैं। तो ये जो कोर्स है ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। इसका जो फीस स्ट्रक्चर 2499 है। इसमें क्लासेस लाइव कम रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलती है, लेकिन इसमें क्या है कि सबसे इंपॉर्टेंट जो टफ पार्ट है वो आपका आएगा इंग्लिश लिटरेचर वाला, क्योंकि ये सारा रटना है बैठ के आपको। क्योंकि रटना इसलिए क्योंकि इंग्लिश लिटरेचर की आपको बुक्स और इनके जो ऑथर हैं उसके बारे में आपको पढ़ना होता है काफ़ी अच्छे से, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर आप लैंग्वेज कोर्स में अप्लाई करें तो आपके लिए कंट्री जीके भी बहुत नया हो जाता है, खासकर उसके अंदर आपका पॉलिटिक्स वाला पार्ट हो गया या फिर आपका वहाँ का जियोग्राफी हो गया, ठीक है, जहाँ से क्वेश्चंस की पॉसिबिलिटी है। एक आपका करंट अफेयर का हिस्सा रहता है, वो करना भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप BA में अप्लाई कर रहे हैं, बीए इंग्लिश लिटरेचर में अप्लाई कर रहे हैं या फिर बीए लैंग्वेज में अप्लाई कर रहे हैं, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बीबीए वगैरह ट्राई कर रहे हैं या बीकॉम ट्राई कर रहे हैं या बीडीएस ट्राई कर रहे हैं, बीए साइकोलॉजी ट्राई कर रहे हैं, तो उसके लिए आप हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको पूरा गाइड करेंगे लेकिन हम आपको क्लासेस नहीं देंगे। तो आप मेंटरशिप प्रोग्राम अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, उसका जो फीस स्ट्रक्चर है वो 999 है। अब आपके मन में आ रहा होगा हम ज्वाइन कैसे करें, तो आपको एक गूगल फॉर्म दिया गया होगा, गूगल फॉर्म भर के आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें डिटेल्स अपनी फिल कर सकते हैं। उसके अलावा हमारा व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, मैं यहाँ भी लिख दे रहा हूँ, आप इस पर भी मैसेज करके हमसे मदद मांग सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत आ रही है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने में, तो आप हमें इस व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर पर मैसेज करके मदद मांग सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है DOON UNIVERSITY की फीस स्ट्रक्चर वगैरह को लेके, उससे अगर कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप पूछ लीजिएगा। वैसे इसका फीस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा हाई है नहीं, 15,000 के आसपास इसका फ़ी है, वो आपको पे करना होता है। हॉस्टल फ़ी में मोस्टली आपका मैस बिल है, मैस बिल आपका वही 4 से 5 हज़ार आता है महीने का। तो डिपेंड करता है कि आप हॉस्टल में रहते हैं कि नहीं रहते हैं, it's up to you, ठीक है। तो बहुत महंगा नहीं है। और जैपनीज जैसे कोर्सेज में अभी मुझे पता चला था इस साल एसेंसर वगैरह में 12 से 13 लाख रुपए का पैकेज मिला है दून में भी, ठीक है। तो आप ऐसा मत सोचिए कि स्टेट यूनिवर्सिटी है तो हमको कुछ नहीं मिलेगा, हमारा कुछ नहीं होगा, हमारा सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा वहाँ जाने के बाद, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आप दिल्ली मुंबई से अगर कंपेयर करते हैं तो आप कहीं ना कहीं एक प्योर एनवायरनमेंट में रहते हैं। 4 साल आप प्योर एनवायरनमेंट में रहेंगे। देहरादून है, पास में मसूरी है, पहाड़ों की दुनिया है और कहीं ना कहीं शुद्ध हवा है, शुद्ध रहना है वहाँ पे, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बेटर हैं। बाकी आपका निर्णय है कि आप कहाँ पढ़ना चाहते हैं, आपके ऊपर निर्भर है। हमारे प्लेटफॉर्म पे आप क्लासेस ज्वाइन करिए अगर आपको करना है तो, नहीं करना खुद से करना आप खुद से कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल हमारा जरूर ज्वाइन करिए, DOON UNIVERSITY डालेंगे टेलीग्राम पे तो EXAMVAT आएगा, तो आप उससे जुड़ जाइए। आप सबका शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए। अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन और चाहिए तो व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर का यूज़ करिए या टेलीग्राम में जाके कमेंट करिए, और कमेंट सेक्शन में भी आप कमेंट कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक और गूगल फॉर्म का लिंक जो आपको कोर्स के लिए काम का है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। So see you in next session. आशा करता हूँ जानकारी आपको कहीं ना कहीं लाभ पहुँचाने का काम करेगा। So see you.